हिंदु धर्म में जोती शास्त्र का बहुत हिंभात्व होता है जोती शास्त्र में कुल बारा राश्यों का उलेख किया गया है ये राश्यां ग्रहण अच्छत्रों के हिसाब से हमें फल देती हैं अगर आपके कुंडली में ग्रह नशत्रों के इस्थिति अच्छी होती है तो ये आपके जीवन पर सकरात्मक प्रभाव डालती है लेकिन अगर इन ग्रह नशत्रों का प्रभाव आपकी कुंडली में ठीक नहीं है तो ये आपके जीवन में नकरात्मक प्रभाव भी डालती है अगर ये सकात्मक प्रभाव डालती है तो आपके जीवन में सब कुछ अच्छा होता है लेकिन वहीं अगर ये ग्रह नशत्र नकरात्मक प्रभाव डालें तो आपके जीवन में आई हुई खुसियां भी चली जाती हैं ऐसे में कुछ ऐसी राशियां हैं जिनके उपर माता लक्षमी की किरपा बरसने वाली है इन राश्यों के उपर माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी और इन राश्यों की कुंडली में शुब योग भी बन रहा है आपको बता दें कि इन राशी के चात्कों के उपर माता लक्ष्मी की खास क्रिपा होगी और इस राशी के चात्कों को अपनी जीवन में सफ़ता मिलने वाली है आपको अपने किसी बड़े लोगों का सायोग मिल सकता है बहुत दिनों से आप कर्ज में डूबे हुए थी अब आपको अपने कर्ज से छुटकारा मिलने वाला है आपके परिवार में आपको अपनी पत्ती का सायोग सबसे ज़्यादा मिलेगा क्योंकि वो आपके सुख दुख का साथी है आपका आने वाला समय बहुत ही अच्छा सावित होने वाला है आपको अचानक से किसी भारी धन की प्राप्ति हो सकती है जिसकी वज़से आपका मन खुस रहेगा आप अपने जीवन में तेजी से प्रगती करते हुए आगे बढ़ जाएंगे आपके परिवार में सुक शान्ती बनी रहेगी आपका मन बहुत ही खुस रहेगा आपको बताते चलें कि हम जिन चार राशियों की बात कर रहे हैं वो चार राशियां कोई और नहीं बलकि ब्रिशब, कन्या, ब्रिशचट और मकर राशी है नेक्स्ट नाइन स्प्रिचुल से बिनितराय की रिपोर्ट